नमस्कार साथियों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। पिछले लेक्चर में हमने पौधों, पशुओं एवं मनुष्यों में पोषण को बहुत ही अच्छे से पढ़ा एवं समझा था। इस लेक्चर में हम संतुलित आहार को बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे एवं समझेंगे। तो शुरू करते हैं। देखिए, मानव शरीर का निर्माण कई कोशिकाओं से, ऊतकों से, अंगों से एवं अंग तंत्रों से होता है और इन अंगों के तथा शरीर के संचालन एवं कार्यविधि के लिए कई एवं अलग-अलग पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। राइट, ये जो पोषक तत्व हैं ये मनुष्य को आहार से या भोजन से प्राप्त होते हैं। यदि भोजन में सभी आवश्यक पोषक तत्व शरीर की आवश्यकता अनुरूप उचित अनुपात में एवं उचित मात्रा में मौजूद होते हैं, राइट, तो उसे ही संतुलित आहार कहा जाता है और तभी हमारे सभी अंग एवं हमारा संपूर्ण शरीर उचित तरीके से अपने कार्यों की निष्पत्ति कर सकेगा। यदि ये सभी पोषक तत्व या तो हमारे भोजन में है ही नहीं, या फिर उनकी मात्रा अधिक है या कम है, या फिर उनका अनुपात कम है या अधिक है, तो वह भोजन जो है हमारे शरीर पर नकारात्मक प्रभाव डालेगा और इससे अंगों की तथा शरीर की कार्य प्रणाली पर, कार्यविधि पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इसीलिए भोजन में सभी आवश्यक पोषक तत्व शरीर की आवश्यकता अनुरूप अनुसार उचित मात्रा में एवं उचित अनुपात में होना चाहिए और जिस भोजन में ये उचित मात्रा उचित अनुपात में होते हैं उसे ही क्या कहा जाता है, संतुलित आहार कहा जाता है। राइट, अब यहाँ पर अगर हम देखें तो मुख्य परीक्षा में पाँच नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है कि संतुलित आहार किसे कहा जाता है, राइट, इसके महत्व को समझाइए। राइट, तो हम सीधा-सीधा संतुलित आहार का जब उत्तर लिखेंगे तो हम यहाँ पर इसकी दो परिभाषाएं दे सकेंगे। एक तो हम सीधा-सीधा कह सकते हैं कि भाई संतुलित आहार वह आहार होता है जिसमें सभी खाद्य वर्ग समूह या सभी खाद्य समूह जैसे अनाज, राइट, तो संतुलित आहार वह आहार होता है जिसमें सभी खाद्य समूह जैसे अनाज है, दाल है, हरी सब्जियां हैं, फल, फल हो जाएंगे, राइट, दूध हो जाएगा, मांस, मछली, राइट, अंडा, डेयरी प्रोडक्ट, फिर मौसमी फल एवं सब्जियों का जो है सेवन किया जाए या सब्जियां सम्मिलित होती हैं, उस आहार को ही क्या कहा जाता है, संतुलित आहार कहा जाता है। राइट, साथ ही साथ हम ये भी कह सकते हैं कि संतुलित आहार वह आहार होता है जिसमें सभी आवश्यक पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, रेशे, एंटीऑक्सीडेंट शरीर की आवश्यकता अनुसार एवं उचित मात्रा में मौजूद होते हैं, उसे ही क्या कहा जाता है? संतुलित आहार कहा जाता है। या दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि वह आहार जिसमें वे सभी पोषक तत्व, राइट, जिनके द्वारा शरीर की सभी आवश्यकताओं की निरंतर पूर्ति होती रहे, उस आहार को ही संतुलित आहार कहा जाता है, राइट। अगर हम देखें तो संतुलित आहार का मतलब ये नहीं होता है कि भोजन को अधिक से अधिक मात्रा में ग्रहण करना। यदि भोजन या आहार को अधिक मात्रा में ग्रहण किया जाएगा तो उससे जो है गंभीर बीमारियां या फिर मोटेपे की जो है क्या होगी, शिकायत हो सकती है। तो अधिक से अधिक भोजन खाने से भी कई गंभीर बीमारियां हो सकती हैं या मोटापा से संबंधित कई रोग भी उत्पन्न हो सकते हैं। संतुलित आहार का मतलब ये होता है कि वह भोजन जिसमें हमारे शरीर के जो है शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व मौजूद हों, उसे ही क्या कहा जाता है, संतुलित आहार कहा जाता है, राइट। और चूंकि प्रत्येक व्यक्ति का शरीर, राइट, प्रत्येक व्यक्ति का शरीर की जो, प्रत्येक व्यक्ति की शारीरिक लंबाई, राइट, और उसके बाद में उसकी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुरूप अलग-अलग उसे भोज्य पदार्थों की आवश्यकता होती है। इसीलिए प्रत्येक वर्ग के व्यक्ति के लिए, प्रत्येक आयु के व्यक्ति के लिए, प्रत्येक लिंग के व्यक्ति के लिए अलग-अलग पोषक तत्वों की मात्रा होती है। इसीलिए उस व्यक्ति को अपनी आयु, अपने लिंग, राइट, अपनी लंबाई के अनुसार जो है संतुलित भोजन ग्रहण करना चाहिए। उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं कि ऐसे व्यक्ति जो अधिक जो है अधिक शारीरिक कार्य करते हैं, राइट, शारीरिक श्रम जो ज़्यादा करते हैं, उन व्यक्तियों को अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का प्रमुख स्रोत होता है, राइट। फिर बच्चे जो होते हैं वो बच्चे जैसे ही जो है वयस्क अवस्था में या प्रौढ़ अवस्था में प्रवेश करते हैं तो उनके शारीरिक अंगों की वृद्धि होती है, राइट, और शारीरिक अंगों के जो है वृद्धि के लिए प्रोटीन जरूरी होता है। वैसे ही अगर हम देखें तो स्त्रियों के लिए भी, राइट, गर्भावस्था के समय या फिर गर्भावस्था के समय या प्रसव के दौरान उनको भी जो है लौह तत्वों की या अन्य कैल्शियम जैसे पोषक तत्वों की भी क्या होती है, आवश्यकता होती है। क्लियर? तो हम यहाँ पर जो है संतुलित आहार क्या होता है उसको समझ चुके हैं। अब हम यहाँ पर संतुलित आहार के महत्व को समझेंगे, राइट। और ये भी मुख्य परीक्षा में पूछा जा सकता है कि संतुलित आहार क्या होता है, संतुलित आहार के महत्व को समझाइए, या संतुलित आहार का लाभ क्या होता है, राइट, या फिर संतुलित आहार कैसे हमारे शरीर को प्रभावित करता है, ये जो प्रश्न है पूछे जा सकते हैं। तो संतुलित आहार के महत्व को हम निम्न बिंदुओं से जो है वो समझ सकते हैं।
राइट। पहली चीज तो यह है कि संतुलित आहार न केवल हमारे शरीर की, शरीर के लिए सभी पोषक तत्वों की पूर्ति करता है, अर्थात ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखता है, बल्कि ये हमें लंबी उम्र भी प्रदान करता है। यदि सभी अंगों को सभी पोषक तत्व जो है प्राप्त होंगे, राइट, तो सीधी सी बात है वो लंबे समय तक जो है उनकी कार्यविधि बनी रहेगी, अर्थात यह शरीर को स्वस्थ रखता है, साथ ही साथ शरीर की लंबी उम्र भी प्रदान करता है। क्लियर। इसके साथ ही संतुलित आहार जो है व्यक्ति के वजन को संतुलित करता है। क्यों? क्योंकि अगर, अगर व्यक्ति ज़्यादा मात्रा में भोजन ग्रहण करेगा तो उसके वजन में वृद्धि होगी, परंतु ये जरूरी नहीं है कि अधिक भोजन ग्रहण करने से उसको सभी पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाए। तो अगर संतुलित जो है भोजन ग्रहण किया जाएगा तो उससे व्यक्ति की जो आयु है और व्यक्ति की लंबाई के अनुपात में उसका वजन जो है वो संतुलित रहेगा और फलस्वरूप उसका जो स्वास्थ्य है वह भी उत्तम अवस्था में रहेगा। साथ ही साथ संतुलित आहार से शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसमें भी क्या होती है, वृद्धि होती है, राइट। साथ ही साथ व्यक्ति को जब सभी पोषक तत्वों की पूर्ति होगी तो उसके स्वस्थ और उसमें जो है तंदुरुस्तता में भी क्या होगी, वृद्धि होगी। साथ ही साथ व्यक्ति को जो अनेक रोग हैं या संक्रमण है उनको रोकने में भी क्या होगी, मदद होगी। जैसे कोरोना काल में हमने देखा कि कई विशेषज्ञों ने ये राय भी रखी है कि अगर हम अच्छा भोजन ग्रहण करेंगे, संतुलित भोजन ग्रहण करेंगे तो उससे ऑटोमेटिक हमारी जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता में क्या होगी, वृद्धि होगी। साथ ही साथ इससे मनुष्य की जो मानसिक क्षमताएं हैं और जो स्मरण शक्ति है उसमें भी क्या होगी, वृद्धि होगी। आप हमने जो है हमारे प्रीवियस लेक्चर में कुपोषण के कई कारण समझे थे, तो अगर आप देखें तो जब व्यक्ति कुपोषित भोजन को ग्रहण करता है, अर्थात अगर उसके भोजन में जो है सभी पोषक तत्व मौजूद नहीं होते हैं तो उससे भी कई प्रकार की क्या होती हैं, समस्याएं होती हैं। और अगर संतुलित भोजन ग्रहण करेगा तो उसके क्या होंगे, अनेक लाभ होंगे। साथ ही साथ संतुलित आहार आयु और लंबाई के जो है मुताबिक जो है शारीरिक वजन को बनाए रखने में भी क्या होता है, मदद करता है। साथ ही साथ अल्पपोषण की स्थिति या मोटापा जैसे विकारों को दूर करने में भी क्या होता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यदि व्यक्ति संतुलित भोजन ग्रहण करेगा तो ना तो उसको मोटापा होगा और ना ही उसका वजन कम होगा, फलस्वरूप उसको मधुमेह या कैंसर या हृदय रोग जैसी गंभीर जो है बीमारियां भी नहीं होंगी। साथ ही साथ अगर वह संतुलित भोजन ग्रहण करेगा तो उसको रेशे भी प्राप्त होंगे और एंटीऑक्सीडेंट भी, राइट, जैसे एंटीऑक्सीडेंट में vitamin C, right, vitamin E, beta carotene, right, riboflavin और सेलेनियम जैसे तत्वों की प्राप्ति भी होगी। और ये जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं और पॉलीफिनॉल्स हैं, ये शरीर को अनेक प्रकार की क्षति और कई रोगों से क्या करते हैं, सुरक्षा प्रदान करते हैं। साथ ही साथ इससे हमारे शरीर की खून की कमी भी क्या होगी, पूर्ति होगी और हड्डियां भी क्या होंगी, मजबूत होंगी। क्लियर? कुल मिलाकर अगर संतुलित भोजन ग्रहण किया जाएगा तो किसी भी प्रकार की जो शारीरिक अक्षमता है या एक तरीके से अंगों की जो कार्य प्रणाली है वो प्रभावित नहीं होगी और हमारा शरीर राइट पूरी क्षमता के साथ में जो है ऊर्जा के साथ में क्रियाशील रहेगा। क्लियर? अब हम संतुलित आहार को प्रभावित करने वाले कारकों पर चर्चा करेंगे। कौन-कौन से जो कारक हैं वो संतुलित आहार को प्रभावित करते हैं। सबसे पहला क्या हो जाएगा, उम्र हो जाएगा, राइट। तो उम्र भी संतुलित आहार को प्रभावित करती है। क्यों? क्योंकि अगर हम देखें तो जैसे जो छोटी उम्र के बच्चे होते हैं उनकी शारीरिक वृद्धि या उनके शारीरिक ग्रोथ के लिए उनके भोजन में जो है प्रोटीन अधिक होना चाहिए। अर्थात कम उम्र के बच्चों की शारीरिक वृद्धि के लिए उनके संतुलित आहार में प्रोटीन की आवश्यकता अधिक होनी चाहिए। तो वहीं अधिक उम्र के जो व्यक्ति होते हैं, चूंकि वो कार्य करते हैं, शारीरिक श्रम करते हैं, इसीलिए उनको अधिक जो है ऊर्जावान पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, राइट। वैसे ही अगर हम देखें तो वृद्ध अवस्था में चूंकि कई प्रकार के रोगों, रोग होने की संभावना होती है, इसीलिए वृद्ध अवस्था में भी अधिक पोषण युक्त और पौष्टिक भोजन ग्रहण करने की जो है सोच होनी चाहिए। तो इस तरीके से हर एक उम्र के समय, राइट, छोटे बच्चों को प्रोटीन युक्त, राइट, फिर जो श्रमशील वर्ग है या जो बड़े उम्र के व्यक्ति हैं या अधिक उम्र के जो मनुष्य हैं उनको अधिक ऊर्जावान पोषण युक्त एवं बुढ़ापे में या फिर वृद्धावस्था में जो है अधिक पोषण युक्त जो है संतुलित आहार की आवश्यकता होती है। दूसरा हो जाएगा यहाँ पर लिंग हो जाएगा। तो स्त्रियों एवं पुरुषों के जो पोषण संतुलित आहार होता है उसमें काफ़ी अंतर होता है, राइट। यहाँ पर चूंकि जो पुरुष होते हैं वो मानवीय श्रम में दक्ष होते हैं या अधिकांश जो पुरुष होते हैं वो मानवीय श्रम पर निर्भर होते हैं। यही कारण है कि पुरुषों की पोषकता तथा आवश्यकता स्त्रियों की अपेक्षा अधिक होती है और इसका कारण एक ये भी है कि पुरुषों का आकार है या पुरुषों का भार है या पुरुषों की जो क्रियाशीलता है वो महिलाओं से अधिक होती है। यही कारण है कि पुरुषों को अधिक ऊर्जावान जो है पोषक तत्वों की आवश्यकता अधिक होती है। तीसरा क्या हो जाएगा यहाँ पर, स्वास्थ्य हो जाएगा। तो स्वास्थ्य से भी जो है संतुलित आहार क्या होता है, प्रभावित होता है। एक व्यक्ति अगर वो अस्वस्थ है तो उसके भोजन में तो सभी पोषक तत्व अनिवार्य रूप से क्या है, मौजूद होने ही चाहिए, राइट। साथ ही साथ यदि स्वस्थ व्यक्ति है तो उसको सभी पोषक तत्वों की जो है आवश्यकता होती है और अस्वस्थता की स्थिति में चूंकि क्रियाशीलता कम होती है, इसके कारण ही उसको अपेक्षाकृत कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो कम ऊर्जा वाले पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, उनको कम लेना चाहिए और अन्य पोषक तत्व जो कि बीमारी को ठीक कर सकते हैं या अस्वस्थता की स्थिति में सुधार कर सकते हैं, वह पोषण युक्त भोजन जो है वो स्वस्थ की या स्वस्थ या अस्वस्थता की स्थिति में ग्रहण करना चाहिए। फिर चौथा हो जाएगा यहाँ पर क्रियाशीलता। प्रत्येक व्यक्ति दैनिक रूप से कौन-कौन सी गतिविधियाँ करता है, वह कौन-कौन से कार्य करता है, उसकी शारीरिक जो है क्रियाशीलता कैसी है, इस आधार पर भी जो है संतुलित आहार का निर्धारण होता है। जो व्यक्ति जितना अधिक क्रियाशील होगा उसको उतनी ही अधिक ऊर्जा आवश्यकताओं की क्या होगी, जरूरत होगी, और इसके लिए उसको अधिक ऊर्जावान जो है संतुलित आहार ग्रहण करना चाहिए। फिर हो जाएगा यहाँ पर जलवायु और मौसम हो जाएगा। जलवायु और मौसम भी संतुलित आहार को प्रभावित करता है, राइट। और हमारे शरीर के संचालन, चूँकि हमारे शरीर में अनुकूलन की क्षमता होती है, इसीलिए गर्मियों का मौसम हो या सर्दियों के मौसम हो, अलग-अलग समय में हम हमारे भोज्य पदार्थों में अलग-अलग पोषक तत्वों को सम्मिलित करते हैं, राइट। जैसे उदाहरण के तौर पर ऐसे देश जो क्या होते हैं, गर्म देश के देशवासियों की अपेक्षा जो ठंडे देश के देशवासी होते हैं, राइट, उनको अधिक आहार की आवश्यकता होती है, क्योंकि ठंडे देश के जो निवासी होते हैं वो अपनी ऊर्जा, राइट, जो है ऊर्जा का उपयोग शरीर का ताप बढ़ाने के लिए भी करते हैं, तो इससे भी जो है संतुलित आहार प्रभावित होता है। फिर अगला हो जाएगा यहाँ पर विशेष शारीरिक आवश्यकता हो जाएगी, राइट। विशेष शारीरिक आवश्यक, विशेष शारीरिक अवस्था से तात्पर्य ये है कि यहाँ पर जैसे गर्भावस्था की स्थिति हो जाएगी, स्तनपान की अवस्था हो जाएगी, या ऑपरेशन बाद की क्या हो जाएगी, अवस्था हो जाएगी। इन विशेष शारीरिक आवश्यकताओं में भी जो है संतुलित आहार प्रभावित होता है। और चूंकि इन अवस्थाओं में प्रोटीन की या लौह तत्वों की या अन्य पोषक तत्वों की जो है अनुपात अधिक होना चाहिए, या फिर जो है शारीरिक अस्वस्थता के आधार पर जो है पोषक तत्वों की उपस्थिति हमारे संतुलित भोजन में होना चाहिए। क्लियर? तो ये हमने यहाँ पर संतुलित आहार को पढ़ा। अब हम यहाँ पर जो है पोषक पदार्थों के बारे में पढ़ेंगे, राइट। तो पोषक तत्व क्या होते हैं? अब चूंकि अगर हम देखें तो हमारा जो अगला लेक्चर किस पर होगा, विटामिन पर होगा, राइट। तो हमारे सिलेबस में विटामिन भी मौजूद है, संतुलित आहार भी मौजूद है, इसलिए पोषक पदार्थ जितने भी हैं या पोषक तत्व जितने भी हैं उनको भी हमको बहुत डिटेल से पढ़ना है। तो हम यहाँ पर शुरू करते हैं पोषक तत्वों से या पोषक पदार्थ से।
पोषक तत्वों की सीधी सी परिभाषा है कि देखिए, वे तत्व या वे पदार्थ जो जीवों में विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं के संचालन एवं संपादन के लिए आवश्यक होते हैं, उन्हें ही पोषक पदार्थ या न्यूट्रिएंट्स कहा जाता है। तो वे पदार्थ जो जीवों में विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं एवं संचालन, जैविक क्रियाओं के संचालन एवं संपादन के लिए आवश्यक होते हैं, उन्हें ही क्या कहा जाता है, पोषक पदार्थ कहा जाता है। और ये जो जितने भी पोषक पदार्थ हैं इनको भोजन के रूप में ग्रहण किया जाता है। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि भोजन सभी पोषक पदार्थों से युक्त वह पदार्थ होता है जिसको जीव कार्य करने के लिए, वृद्धि करने के लिए, उनके ऊतकों की टूट-फूट की मरम्मत के लिए तथा विभिन्न जैव प्रक्रमों को सुचारू रूप से चलाए रखने के लिए ग्रहण करते हैं। साथ ही साथ जो पोषक तत्व भोजन के रूप में ग्रहण किए जाते हैं उन पोषक तत्वों को हम तीन जो है वर्गों में विभाजित भी कर सकते हैं। जैसे ऊर्जा प्रदान करने वाले खाद्य पदार्थ या पोषक तत्व, तो ऊर्जा प्रदान करने वाले पोषक तत्वों में कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा और वसा हो जाएगा। फिर शरीर का निर्माण करने वाले या फिर जो है कोशिकाओं की टूट फूट या मरम्मत करने वाले प्रोटीन हो जाएंगे और प्रतिरोधी क्षमता विकसित करने वाले जैसे क्या हो जाएंगे, विटामिन्स हो जाएंगे, राइट। इसके साथ ही शरीर को पोषक पदार्थों की आवश्यकता के अनुरूप, राइट, हर एक अभी हमने देखा कि जो है आयु, लिंग या फिर विशेष शारीरिक अवस्था में अलग-अलग पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। अर्थात शरीर को पोषक पदार्थों की जो आवश्यकता है, राइट, उसके अनुसार जो पोषक तत्व हैं हम उनको दो भागों में बांट सकते हैं। एक हो जाएगा मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और दूसरा हो जाएगा यहाँ पर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हो जाएगा। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होता है, देखिए ऐसे पोषक तत्व जिनकी शरीर को अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है उनको ही मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहा जाता है और इनकी मात्रा हमारे संतुलित भोजन में अधिक होनी चाहिए। जैसे क्या हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं क्या हो जाएगा, वसा हो जाएगा। फिर दूसरा हो जाएगा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, तो ऐसे पोषक तत्व जिनकी शरीर को अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है उनको ही माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कहा जाता है। जैसे विटामिन हो जाएगा, खनिज लवण हो जाएंगे और कुछ प्रमुख ऑर्गेनिक एसिटिक हो जा, एसिड हो जाएंगे, जैसे एसिटिक एसिड हो जाएगा, साइट्रिक एसिड हो जाएगा और क्या हो जाएगा, लैक्टिक एसिड हो जाएगा। क्लियर। साथ ही साथ हम ये भी समझते हैं कि मानव शरीर को अपनी ऊर्जा संबंधी जो है आवश्यकताएं होती हैं।
ऊर्जा आवश्यकता और अलग-अलग आयु और अलग-अलग लिंग के अनुसार ये जो ऊर्जा आवश्यकता है ये क्या होती है, अलग-अलग होती है। तो हो सकता है तीन नंबर में यहाँ से प्रश्न पूछा जाए कि मानव शरीर की ऊर्जा आवश्यकता या कैलोरी संबंधी ऊर्जा आवश्यकताओं को लिखिए, राइट। या फिर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर कार्य की प्रकृति के आधार पर जो है पुरुषों एवं महिलाओं में कितनी मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है या कितनी कैलोरी के भोजन की आवश्यकता होती है। तो देखिए, ऐसे व्यक्ति जो हल्का कार्य करते हैं, राइट, अर्थात जिनका शारीरिक जो श्रम है वो कम होता है। उदाहरण के लिए अगर एक व्यक्ति किसी कंपनी में बैठकर कंप्यूटर के सामने कार्य करता है तो उसका शारीरिक जो श्रम है वो कम होगा, राइट। तो जो व्यक्ति हल्का कार्य करते हैं, जैसे पढ़ने लिखने का काम हो जाएगा या फिर कंप्यूटर बैठकर ऑफिस वर्क जो हो जाएगा वो हल्का कार्य हो जाएगा। और जो व्यक्ति हल्का कार्य करता है उसको 2000 कैलोरी की आवश्यकता होती है और यदि महिला है तो उसको 2100 कैलोरी की आवश्यकता होती है, राइट। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति लगातार आठ घंटा कार्य कर रहा है, राइट, तो उसको 3000 कैलोरी की आवश्यकता होगी और वहीं स्त्रियों को 2500 कैलोरी की आवश्यकता होगी। और ऐसा व्यक्ति जो कठिन कार्य कर रहा है या जो शारीरिक श्रम अधिक करता है, राइट, जैसे जो कंस्ट्रक्शन वर्क में इन्वॉल्व होते हैं या कृषक कृषि के क्षेत्र में, तो कठिन कार्य करने वाले अगर पुरुष हैं तो उनको 3600 कैलोरी और महिलाएं हैं तो उनको 3000 जो है कैलोरी जो है भोजन की आवश्यकता होती है। और यदि इतनी कैलोरी का भोजन उनको पर्याप्त रूप से मिल पा मिलेगा तो वो सुचारू रूप से अपने जो कार्य हैं उनको कर पाएंगे, राइट। अब हम प्रमुख पोषक तत्वों को पढ़ते हैं, राइट। प्रमुख पोषक तत्वों की आवश्यकता क्यों होती है, कितनी मात्रा में आवश्यकता होती है, उनका शरीर के लिए क्या महत्व होता है, इन सब बिंदुओं के साथ साथ हम जो है प्रत्येक पोषक तत्व को तैयार करते चलेंगे। तो जिसमें पहला हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट, राइट। कार्बोहाइड्रेट को संक्षिप्त में कार्ब्स के नाम से भी जानते हैं, सी ए आर बी एस। जो कार्बोहाइड्रेट हैं वो ऊर्जा प्रदान करने वाले पोषक तत्व होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने वाले पोषक तत्व होते हैं। और कार्बोहाइड्रेट वे रासायनिक यौगिक होते हैं जिनमें कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन होते हैं। कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक होता है, राइट।
साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट जो कि रासायनिक यौगिक है, जब इनका पाचन होता है, हमारे आमाशय में जब इनका पाचन होता है तो पाचन के पश्चात, राइट, ये ग्लूकोज में या शर्करा में क्या होते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं। और ये ग्लूकोज एवं शर्करा जब हमारी रक्त में घुलकर कोशिकाओं तक पहुंचती है तो कोशिकाओं में, कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया में भोज्य पदार्थों का क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। और उस भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण से ही जो है ऊर्जा विमुक्त होती है, जिसका प्रयोग हमारे शरीर के द्वारा कार्य करने में किया जाता है। तो कार्बोहाइड्रेट कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि पचने के पश्चात ग्लूकोज में या जिसको हम शर्करा भी कहते हैं में परिवर्तित हो जाते हैं। और इस शर्करा का माइटोकॉन्ड्रिया में, राइट, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऑक्सीकरण होता है, जिससे ऊर्जा विमुक्त होती है, जिसका प्रयोग हमारा शरीर कार्य करने में करता है। एक व्यक्ति का जो भोजन होता है उसके भोजन में 50 से 75% जो मात्रा होती है वो कार्बोहाइड्रेट की होती है। सामान्य रूप से आप जो भी भोजन भोजन ग्रहण करते हैं तो जो रोटी है, चावल है, आलू की सब्जी है, राइट, इन सब में मुख्य रूप से क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। तो हम जो भी भोजन ग्रहण करते हैं उसमें अगर जैसे ब्रेड है, रोटियां हैं या गेहूं से बनी हुई कोई भी खाद्य सामग्री है तो उसमें कार्बोहाइड्रेट की प्राथमिकता रहती है। साथ ही साथ एक ग्राम जो कार्बोहाइड्रेट होता है उसके पूर्ण ऑक्सीकरण से 4.2 किलो कैलोरी क्या होती है, ऊर्जा भी प्राप्त होती है। क्लियर? अब हम यहाँ पर समझते हैं कार्बोहाइड्रेट के प्रकार। तो कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला क्या हो जाएगा, मोनोसेकेराइड्स हो जाएगा। अब देखिए जो कार्बोहाइड्रेट हैं ये रासायनिक यौगिक होते हैं और इसीलिए ये तीन प्रकार के होते हैं, राइट। कार्बोहाइड्रेट में पहला हो जाएगा यहाँ पर मोनोसेकेराइड। तो मोनोसेकेराइड वे कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो सबसे अधिक क्या होते हैं, सरल अणु होते हैं, राइट। तो यौगिक का सबसे सरल, यदि यौगिक का जो अणु है वो सबसे सरल है तो उस सरल अणु को ही क्या कहा जाता है, मोनोसेकेराइड कहा जाता है। तो मोनोसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट का वह प्रकार है जो कि सबसे अधिक क्या होता है, सरल होता है। उदाहरण के लिए जैसे क्या हो जाएगा, ग्लूकोज हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा, फ्रक्टोज हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, गैलेक्टोज हो जाएगा, राइट। और इसमें से जो ग्लूकोज है ये हमारे शरीर को ऊर्जा की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो है दिया जाता है। यही कारण है कि जब खिलाड़ियों को जो भी जो भी खिलाड़ी खेलते हैं या जो भी व्यायाम करते हैं तो व्यायाम के पश्चात में उनको क्या दिया जाता है, जूस दिया जाता है या ग्लूकोज दिया जाता है, ताकि उनकी ऊर्जा आवश्यकताओं की जो है पूर्ति हो जाए। तो इंस्टेंट एनर्जी के लिए ग्लूकोज दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ग्लूकोज क्या है, सबसे सरलतम कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि आसानी से डाइजेस्ट होता है। उदाहरण के लिए अगर आप स्टार्च को खाएंगे या अनाज को खाएंगे तो उसके पाचन में अधिक समय लगेगा, और वहीं अगर आप ग्लूकोज का ग्रहण करेंगे तो उससे आपको इंस्टेंट एनर्जी भी मिल जाएगी। दूसरा हो जाएगा डाइसेकेराइड। तो सीधी सी बात हो जाएगी, देखिए ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो मोनोसेकेराइड के दो अणुओं से मिलकर बने हुए होते हैं उनको ही डाइसेकेराइड कहा जाता है। उदाहरण के लिए क्या हो जाएगा, सुक्रोज हो जाएगा, माल्टोज हो जाएगा और लैक्टोज हो जाएगा। अब ग्लूकोज अगर हम देखें तो जो सुक्रोज है, सुक्रोज क्या है, एक डाइसेकेराइड है जो कि दो मोनोसेकेराइड के अणुओं से मिलकर बनता है। अब जो सुक्रोज है वो ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज के मिलने से बनता है। वहीं जो माल्टोज है वह ग्लूकोज एवं ग्लूकोज के मिलने से बनता है। साथ ही साथ जो लैक्टोज है वो गैलेक्टोज एवं ग्लूकोज के मिलने से क्या होता है, बनता है। फिर तीसरा हो जाएगा यहाँ पर पॉलीसेकेराइड हो जाएगा। पॉलीसेकेराइड वह कार्बोहाइड्रेट होता है जो अनेक मोनोसेकेराइड अणुओं के मिलने से बनता है। और जो पॉलीसेकेराइड होता है ये जल में क्या होता है, अघुलनशील होता है। कल जो हमने पोषण का लेक्चर में पढ़ा था उसमें भी हमने देखा था कि पाचन से यही जो अघुलनशील अणु होते हैं यही पाचन के द्वारा घुलनशील अणुओं में या सरल अणुओं में क्या होते हैं, तोड़े जाते हैं। तो जो पॉलीसेकेराइड होता है ये जल में अघुलनशील होता है और ये कहाँ पाया जाता है, मुख्यतः पौधों में पाया जाता है। आवश्यकता पड़ने पर जब कभी भी शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो आवश्यकता होने पर इसी पॉलीसेकेराइड का जल अपघटन होता है और जल अपघटन से यही पॉलीसेकेराइड किसमें, सरलतम ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है और उससे हमारे शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से ये जो पॉलीसेकेराइड होते हैं ये संग्रहित ईंधन का भी क्या करते हैं, कार्य करते हैं। तो पॉलीसेकेराइड अनेक मोनोसेकेराइड अणुओं से मिलकर बनते हैं, ये जल में अघुलनशील होते हैं, सामान्यतः पौधों में पाए जाते हैं। आवश्यकता पड़ने पर इनके जल अपघटन से ही ग्लूकोज प्राप्त होता है, अर्थात ऊर्जा प्राप्त होती है, इसीलिए इनको संग्रहित ईंधन के रूप में भी जाना जाता है। उदाहरण के लिए क्या हो जाएगा, स्टार्च हो जाएगा या मंड हो जाएगा, फिर ग्लाइकोजन हो जाएगा, काइटिन हो जाएगा और क्या हो जाएगा, सेल्यूलोज हो जाएगा। तो ये सभी पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट के उदाहरण हैं। अब महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट के कार्य क्या होते हैं, ये भी जो है मुख्य परीक्षा में पाँच नंबर में पूछा जा सकता है कि कार्बोहाइड्रेट के कार्यों को समझाइए, राइट। तो कार्बोहाइड्रेट शरीर को ऊर्जा प्रदान करने के मुख्य स्रोत होते हैं।
साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट में जो पॉलीसेकेराइड है, पॉलीसेकेराइड में मंड हो जाएगा, सेलुलोज हो जाएगा, राइट। तो स्टार्च के रूप में ये संचित ईंधन का कार्य करते हैं। आवश्यकता पड़ने पर इनके जल अपघटन से ही ग्लूकोज अर्थात ऊर्जा प्राप्त होती है। साथ ही साथ ये वसा में बदलकर संचित भोजन का क्या करते हैं, कार्य भी करते हैं। इसके साथ ही कार्बोहाइड्रेट डीएनए एवं आरएनए का घटक भी होते हैं। क्लियर। और प्रोटीन को शरीर के निर्माण कार्य कार्यों के लिए संरक्षित रखते हैं। प्रोटीन भी जो है ऊर्जा का स्रोत होता है, परंतु कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा उपलब्ध कराकर जो प्रोटीन है उसको निर्माणकारी कार्यों के लिए जो है एक तरीके से संचित करते हैं या सुरक्षित रखते हैं। साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट शर्करा के रूप में ऊर्जा उत्पादन के लिए ईंधन का कार्य करते हैं। तो हमारी माइटोकॉन्ड्रिया में जो भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होता है उसमें ग्लूकोज जो है वो ईंधन के रूप में कार्य करता है। क्लियर। तो ये यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट के कार्य। अब कार्बोहाइड्रेट के स्रोत देखते हैं तो कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से अनाजों में जो है पाया जाता है। जैसे अगर हम देखें तो गेहूं, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, शक्कर, गुड़, सूखे फल, अंजीर, दूध, पके फल, आलू, शकरकंद, चुकंदर, राइट, इत्यादि में जो है कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अब हम यहाँ पर समझते हैं कि कार्बोहाइड्रेट की कमी से या अधिकता से कौन-कौन से रोग होते हैं या कार्बोहाइड्रेट की अधिकता या कमी से शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखिए, यदि कोई व्यक्ति अपने भोजन में कार्बोहाइड्रेट को ग्रहण करता है, अर्थात वह गेहूं, चावल, मक्का, ज्वार, राइट, इनसे बने हुए भोज्य पदार्थों का अधिक मात्रा में सेवन करता है, अर्थात कार्बोहाइड्रेट की अधिकता होती है, तो उससे व्यक्ति का जो वजन है वो बढ़ने लगता है, अर्थात वजन में वृद्धि होती है। और वजन में वृद्धि होने से मोटापा से संबंधित कई प्रकार की जो लाइफस्टाइल डिसीजेज हैं उनके होने की संभावना होती है। वहीं अगर कोई व्यक्ति कार्बोहाइड्रेट को कम मात्रा में ग्रहण करता है तो उससे शरीर का वजन कम हो जाएगा और शरीर का वजन कम होने से या शरीर को कम ऊर्जा प्राप्त होने से शरीर की जो कार्य करने की क्षमता है वो भी क्या होगी, घट जाएगी। अब दूसरा महत्वपूर्ण पोषक तत्व हो जाएगा और वो क्या हो जाएगा, प्रोटीन हो जाएगा। देखिए, प्रोटीन जो है वो नाइट्रोजन युक्त क्या होते हैं, पदार्थ होते हैं और हमारे शरीर को सुचारू रूप से संचालन के लिए कई अमीनो एसिड या अमीनो अम्लों की आवश्यकता होती है। और प्रोटीन की रचना जो है लगभग 20 अमीनो अम्लों के विभिन्न संयोगों से होती है, राइट। ये यहाँ पर संयोग हो जाएगा।
संयोग, राइट। तो प्रोटीन की जो रचना है वो मनुष्य के लिए अनिवार्य, राइट। लगभग 20 प्रकार के अमीनो अम्लों के भिन्न भिन्न संयोग से ही जो है प्रोटीन की क्या होती है, उत्पत्ति होती है। अर्थात प्रोटीन जो है वो अमीनो एसिड या अमीनो अम्लों से क्या होते हैं, निर्मित होते हैं। तो प्रोटीन जो है वो अमीनो अम्लों से निर्मित होते हैं और ये नाइट्रोजन युक्त क्या होते हैं, भोज्य पदार्थ होते हैं। साथ ही साथ प्रोटीन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है, शारीरिक वृद्धि एवं शारीरिक जो है वृद्धि एवं प्रक्रियाओं के लिए इनकी आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है, राइट। हमारी कोशिकाओं की वृद्धि के लिए या अगर हम देखें तो जो छोटे बच्चे हैं उनको प्रोटीन युक्त भोजन की आवश्यकता होती है, क्योंकि प्रोटीन जो है वो कोशिकाओं की टूट फूट की मरम्मत के लिए क्या होता है, अनिवार्य होता है। तो अगर कोशिकाओं की टूट फूट होती है, राइट, और कोशिकाओं की मरत जो है मरम्मत के लिए एवं कोशिकाओं में वृद्धि के लिए अर्थात शारीरिक वृद्धि के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। हमारे भोजन में जो है हमने देखा था कि लगभग लगभग 50 से 75 परसेंट जो है वो कार्बोहाइड्रेट होता है, तो वहीं हमारे भोजन में 15% जो है वो प्रोटीन भी होना चाहिए, राइट। और प्रोटीन जो है मानव शरीर का एक संरचनात्मक पदार्थ माना जाता है, क्योंकि प्रोटीन से ही जो है कोशिकाओं की मरम्मत होती है और कोशिकाओं में वृद्धि होती है। तो ये एक संरचनात्मक पोषक पदार्थ होने के साथ साथ हमारे शरीर को के लिए जो है अन्य कार्यों में भी क्या करता है, मदद करता है। साथ ही साथ ये उचित पोषण के लिए भी क्या होता है, अत्यंत आवश्यक होता है। प्रोटीन भी तीन प्रकार का होता है। सबसे पहला हो जाएगा सरल प्रोटीन हो जाएगा। तो ऐसा प्रोटीन जो केवल अमीनो अम्लों से बने होते हैं, राइट। तो ऐसे प्रोटीन जो केवल अमीनो अम्लों से बने हुए होते हैं उन्हें ही क्या कहा जाता है, सरल प्रोटीन। जैसे एल्ब्यूमिन हो जाएगा, ग्लोब्यूलिन हो जाएगा, राइट। फिर दूसरा हो जाएगा संयुग्मी प्रोटीन। तो ऐसे प्रोटीन, राइट, जिनका संयोजन प्रोटीन के अतिरिक्त अन्य अणुओं से भी होता है उनको संयुग्मी प्रोटीन कहते हैं। जैसे न्यूक्लियोप्रोटीन हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन हो जाएगा और फास्फो प्रोटीन हो जाएगा। फिर तीसरा हो जाएगा व्युत्पन्न प्रोटीन। वे प्रोटीन जो प्राकृतिक प्रोटीन के आंशिक जलीय अपघटन से होते हैं उनको ही व्युत्पन्न प्रोटीन कहते हैं। जैसे पेप्टॉन हो जाएगा और क्या हो जाएगा, पेप्टाइड हो जाएगा।
अब हम यहाँ पर प्रोटीन के कार्यों को समझते हैं। तो प्रोटीन जो है कोशिकाओं की टूट फूट होने पर मरम्मत के लिए जो है महत्वपूर्ण पोषक पदार्थ होता है। साथ ही साथ कोशिकाओं में वृद्धि के लिए भी प्रोटीन की आवश्यकता होती है। अर्थात प्रोटीन कोशिकाओं की वृद्धि एवं मरम्मत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, राइट। यही कारण है कि बच्चे जब बाढ़ में होते हैं या ग्रोथ एज में होते हैं तो उनको अधिक प्रोटीन युक्त भोजन की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ अनेक जो जटिल प्रोटीन है वो मेटाबॉलिक प्रक्रियाओं में एंजाइम का कार्य करते हैं और इससे हमारी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हैं वो भी आसानी से संपन्न हो जाती हैं। वहीं जो कुछ प्रोटीन है वो हार्मोन के संश्लेषण में भी भाग लेते हैं और हार्मोन जो है वो हमारे शरीर के कार्यों की निष्पत्ति के लिए महत्वपूर्ण जो है वो माने जाते हैं। तो प्रोटीन हार्मोन के संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, वहीं मेटाबॉलिक प्रक्रियाओं में एंजाइम का कार्य भी करते हैं। साथ ही साथ जो हीमोग्लोबिन है, राइट, हीमोग्लोबिन के रूप में जो है गैसीय संवहन की भी क्या करते हैं, महत्वपूर्ण भूमिका होती है, राइट। और अगर हम देखें तो जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का परिवहन हीमोग्लोबिन के द्वारा किया जाता है, राइट। तो प्रोटीन जो है हीमोग्लोबिन प्रोटीन के माध्यम से ये गैसीय संवहन का कार्य भी करते हैं। साथ ही साथ ये हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ के रूप में शरीर की सुरक्षा भी क्या है, करते हैं। क्लियर। अब समझते हैं हम यहाँ पर प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग। देखिए, प्रोटीन हमारे संतुलित आहार में या हमारे भोजन में एक महत्वपूर्ण क्या होता है, घटक होता है। यदि प्रोटीन की आहार में कमी होगी या प्रोटीन का इंटेक कम होगा तो उससे कई प्रकार के जो है रोग होते हैं, राइट। और प्रोटीन की कमी से एक तो शारीरिक वृद्धि क्या होती है, अवरुद्ध होती है, साथ ही साथ प्रोटीन की कमी से मानसिक वृद्धि भी क्या होती है, रुक जाती है। अगर शिशुओं में या बच्चों में प्रोटीन की जो है मात्रा, उनका प्रोटीन कम दिया जाता है तो शिशुओं में और बच्चों में यदि प्रोटीन का इंटेक कम होगा तो उससे बच्चों में मरास्मस रोग एवं क्वाशियोरकर रोग हो जाते हैं, राइट। मरास्मस रोग क्या होता है? यदि बच्चों में और शिशुओं में प्रोटीन की कमी होती है तो इस रोग में जो है बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं, पैर पतले हो जाते हैं एवं त्वचा पर क्या होते हैं, चकत्ते पड़े जाते हैं, राइट। तो एक तरीके से उसकी मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं और उसके शरीर में जो है हड्डियां अलग से ही जो है दृष्टिगोचर होने लगती हैं, राइट। और इससे भी खतरनाक हो जाएगा क्वाशियोरकर। इस रोग में बच्चों के जो है वो हाथ पांव बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, दुबले हो जाते हैं, उन बच्चों का वजन कम हो जाता है और पेट क्या होता है, बाहर की ओर निकल आता है। और जो मरास्मस रोग हैं और क्वाशियोरकर रोग हैं, ये दोनों प्रोटीन की कमी से क्या होते हैं, रोग होते हैं।
प्रोटीन का जो इंटेक है वो प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा किया जाना चाहिए, जिसकी मात्रा भी लगभग लगभग जो है वो निर्धारित है। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी आयु एवं वजन के अनुसार में प्रोटीन का इंटेक करना चाहिए, राइट। सामान्य रूप से अगर हम देखें तो पुरुषों को पचपन से साठ ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है, महिलाओं को 45 से 50 ग्राम की, राइट, बालक को 22 से 41 ग्राम की, किशोर को चौवन से 75 ग्राम और किशोरी को सत्तावन से लगभग अड़सठ ग्राम जो है प्रोटीन की आवश्यकता होती है। अब प्रोटीन का स्रोत क्या होता है? तो देखिए, जो व्यक्ति मांसाहारी होते हैं उनको मांस, अंडों से आसानी से जो है प्रोटीन की पूर्ति हो जाती है, परंतु जो शाकाहारी होते हैं, शाकाहारी में जो है प्रोटीन के स्रोत बहुत हैं, लेकिन उनको सामान्य रूप से ग्रहण ना के बराबर किया जाता है। जैसे अगर हम देखें तो दूध में भी पर्याप्त प्रोटीन होता है, साथ ही साथ जो अंकुरित बीज होते हैं या स्प्राउट्स जिसे कहा जाता है, अंकुरित बीजों में भी प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में होता है, राइट। वहीं मूंगफली में, फिर मूंगफली में, दूध में, दाल में, सोयाबीन में जो है पनीर, राइट, तो पनीर, सोयाबीन, दाल, मूंगफली, स्प्राउट्स, दूध, ये शाकाहारी भोजन में क्या है, प्रोटीन के प्रमुख स्रोत हैं, राइट। और अगर हम देखें तो हमारे भारत में प्रोटीन का जो है इंटेक कम होता है, उसका कारण क्या है कि भारत में अगर हम देखें तो दूध जो है, दूध का इंटेक हमारे देश में होता है, लेकिन चाय के रूप में उसको सामान्य भोज्य पदार्थ के रूप में जो है बहुत ही कम लिया जाता है। साथ ही मूंगफली, राइट, सोयाबीन, इनका जो है प्रयोग बहुत ही कम होता है, इसीलिए प्रोटीन का इंटेक भी कम होता है। तो दूध, अगर हम देखें तो दूध, मूंगफली, दाल, सोयाबीन, पनीर, ये शाकाहार में स्रोत हो जाएंगे, और अंडा है या फिर मांस हो जाएगा, राइट, ये मछली या अंडे की जर्दी, ये क्या हो जाएंगे, प्रोटीन के प्रमुख स्रोत हो जाएंगे। क्लियर? तो अब अगले लेक्चर में अन्य पोषक तत्वों को पढ़ते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।